अज़े आपने बनावीसु सवारना नास्ता मा खावानी मजा पड़ी जाए तेवा टेश्टी नाइलोन खमण अने आ नाइलोन खमण जेचे ते आपने परफेक्ट माप्थी बनावीसु अने जो हाँ तमने मारी रेसिपी पसंद आवती होई अने हजुसुदी मारी चैनल न करी होई तो प्लीज सब्सक्राइब करो तो चालो बनावी टेश्टी एवा नाइलोन खमण जे परफेक्ट माप्थी बनावीसु अपने तो तेना माटे सव प्रथम मे अहीं आरिते जे मेजरिंग कप आवे ते कप लए लिदा छे अने अहीं एक कप अने अर्धो कप एरित डोड कप जे छे ते मे लिदा छे अने मारो कप जे छे ते 240 मेल नो छे तो अहीं सव प्रथम डोड कप जे टलो आरिते दबावी ने बरी ने आपने बेसन जे छे ते लए ले लेसु अने बेसन पन अहीं सारी क्वोलेटी नो लेवो तो अहीं आरिते दबावी ने बेसन जे पाणी जे छे ते नॉर्मल अच्छे अने पाणी मा हवे आपने अहीं टेबल स्पुन आजे श्पुन आजे श्पुन पाणी मा आपने चार टेबल स्पुन आजे श्पुन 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 त्यार बाद आ बन्नेव वस्तुने आपने पाणी साथे ज्यासुदी मिक्स न थाई जाए त्यासुदी आली ते हलावता रहेशु। तेने पन अहीं चाणी वडे चाडी ने तेमा एकदम सरस्रीते मिक्स करी देशु। पनोकब चितलू पाणी जे लिदू अतु तेज पाणी मा आपने तेने एकदम सरस्रीते मिक्स करी देशु। अने आरी ते मिक्स थाई जाए त्यार बाद तेने आपने 5-7 मिनिट माटे आरी ते फेटी लेशु। तो अहीं बेटर ने जरूर थी फेटू 5-7 मिनिट माटे तेना थी तेमा हवाना कॉन भरासे अने आपना नाइलोन खमण जेचे ते एकदम स्पॉंजी अने एकदम आरी ते सौफ्ट थसे अने त्यार बाद हवे अहीं हुँ। बे टेबल स्पून जेटलू पाणी जेचे ते अहीं लाष्ट मा थोडू में उमेरी दिदू छे अने तेने थोड़ी वार माटे आपने फरी थी पाणी ने एकदम सरस्त्री ते मिक्स करी ने थोड़ी वार माटे बेटर ने फेटी लेशु। तो आरीते बैटर ने थोड़ी वार माटे जरूर थी फेटू 5-7 मिनिट माटे तो आरीते बैटर एकदम सरस्तिते फेटाई गयू और मिक्स थाई गयू हवे तेने आपने ढाकी ने 15 मिनिट माटे रेवा देशू तो आरीते बैटर रेडी थाई जाई ते आर बाद तेने ढा लाई जासे चाणा नुलोट त्यार बाद हवे नाइलोन खमन बनावा माटे सव प्रतम आपने पाणी जेछे ते स्टीम थवा माटे मुखी देए तो एक कड़ाय मामे तन थी चार ग्लास चेटलू पाणी नाखी दिदुछे तेमा अहीं लिम्बू जेछे तेम उमेरी दिद तो त्यारे उपर थी डाकन मा आरीते कपडु बांधी लेऊ अने डाकन पर कपडु बांधवा थी वराड जेछे ते सिद्धी खमन पर नहीं पड़े तेना थी खमन जेछे ने एकदम सरस्रीते आरीते जाडिदार बन्चे आने फूलासे त्यार बाद हवे अहीं बेटर मा आमें एक टीस्पून जेतलू मिठू उमेरी दिदू छे आने वन फोर्थ टीस्पून जेतली हड़दार उमेरी दिदी छे आने बे टेबल स्पून जेतलू ओल उमेरी देशु तेल हवे आ त्रोणे वस्तूने सव प्रथम अहीं खमणना बेटर मा एकदम सरस्रीते मिक्स करी देशु एटले फरी थी तेने आरीते थोड़ी आर माटे फैंटी लेशु ज्यांसुदी तेल मिठू अने हड़दर जेचे ते बेटर मा एकदम सरस्रीते मिक्स थाई जाई तो आ तेवी पसंद करवी काराण के नाइलोन खमण जी छे थे थोड़ा फूला से और आरीते जाडी दार बन्षे ये पलेट होई ते पन आरीते उन्डी पसंद करवी अने तेने आरीते आपने ओईल वड़े सव प्रथम ग्रीस करी लेशु तो आरीते पलेटने ग्रीस करिया ब दारे दिवसनों पढ़ियो होई ते यूज न करवो, फ्रेसज यूज करवो, तो आरी ते बेकिंग सोडा आपने उमेरी सु, एटले बेटर जे छे ते एकदम फ्लोफी थाई जासे, अने एकदम आरी ते फूलावा माण से, तो आरी ते बेकिंग सोडा ने पन आपने बेटर यूज एटले के सोडा ने पन बेटर साथे एकदम सरस्रीते मेकस करवो, और आरी ते बेकिंग सोडा एकदम सरस्रीते मेकस थाई जांए त्यार बाद एने तरताज, आपने ज¿े तेल थी ग्रीस करेली प्लेट शे, तेमा आरी ते रिडी देशु, और दे तेने आर बाद तो आरिते नाइलोन खमाण ने आपने हाई गेस नी फ्लेम राखी ने 20-25 मिनिट माटे स्टीम थवा देशु। तो अहीं 25 मिनिट बाद जो ही सको छो कि खमाण जे छे ते । एकदम सरसरी त्यार दे फुलेला बनियाचे औने एकदम सॉफ्ट पन बनियाचे औने उपर थि एकदम जाडि दार बनियाचे अने खमण ज्यारे श्टीम थता होई त्यारे तेने खोली ने चेक पन न करवा 20 बिनीट बाद चेक करवा जो वच्चे खोली ने चेक करशो तो खमण जे आरिते वे स्पांजी अने जाडिदार बने चे ते 20 जसेले सर्खा फूला से नहीं तो त्यार बाद अहीं खमण ने में बहर काड़ी लिदा चे अने तेनी थोड़ा एवा ठंडा थवा देशु अने थोड़ा एवा ठंडा थई जाए त्यार बाद तेनी आजुबाजुनी कीनारी में चप्पू वडे अलग करी लिदी चे अने तेने आरिते एक प्लेट मा उं वगार करवानों छे तो ए वगार जे छे ते एकदम सरस्री ते खंबन मा फेलाई जाये तेना माटे खंबन ने आरीते थोड़ा पोड़ा करी लेशु अन्ये त्यार बाद हवे नाइलोन खंबन नो वगार करवा माटे अहीं एक नानी एवी कड़ाये मां में एक पान उमेरी देशु अन्ये त्यार बाद हवे तेमा अहीं आपने थोड़ी एवी हिंग उमेरी देशु अन्ये हिंग उमेरी देशु अन्ये हिंग उमेरी आबाद हवे तेमा आपने पोणो कप चेटलू पाणी उमेरी देशु अन्ये पोणो कप चेटलू पाणी उमेरी आ देशु तो आरीते खांड नाख्या बाद एक उब्र आवी जाए अन्ने खांड एकदम सरस्ते वगार मा पिगडी जाए त्यार बाद तेने आपने वगार ने उतारी लेशु और आपने खम्मन रेडी करिया चे तेने उपर रेडी देशु तो आ बदोज वगार जेचे ते आपने खम्मन रेडी देशु अन्ने आ वगार रेडवा थी खम्मन जेचे ते एकदम जूसी थाई जाए चे अन्ने खाती वखाते गडामा अटक से पन नहीं तो बदोज वगार जेचे ते हुँ अही नाइलोन खम्मन उपर रेडी देशु अन्ने अहीं तयार चे आईलोन खम्मन तमें क्यारे ना बनाविया होई तो एक वार जरुथी ट्राइ कर जो अन्ने आज निया रेसीपी जुआ बदल तमारों खोबको बापर थेंक्स फोर वाचिंग